ईडी को एक और जानकारी हाथ लगी है, जिससे अब ऐसा लग रहा है कि वो जो पंद्रह करोड़ रुपए वाला मामला है, वो सुलझ जाएगा। और हो सकता है कि पंद्रह करोड़ रुपए किस तरह से कहां कहां ट्रांसफ़र हुए, वो बात भी सामने आ जाए कि क्योंकि दो ऐसे प्रोजेक्ट्स के बारे में पता चला है जो साइन तो किए थे सुशांत सिंह राजपूत ने, लेकिन इन प्रोजेक्ट्स के लिए जो साइनिंग अमाउंट था वो rheachakraborty के अकाउंट में गया। तो अब जैसे पहले भी एक खबर आई थी कि एक प्रोडक्शन हाउस था जिससे कुछ काम कराया सुशांत ने, तीन लाख रुपए का सौदा हुआ, तीन लाख रुपए उनको दिए गए सुशांत की तरफ से, और बाद में कुछ समय बाद पिछहत्तर हजार रुपया उसी प्रोडक्शन हाउस ने रिया के अकाउंट में जमा करा दिया। क्या किस वजह से कराया था, क्या हुआ था, वो तो नहीं पता चला, लेकिन एक, एक कहते हैं ना कि कनेक्शन पता चल गया। अब ये दूसरा कनेक्शन पता चला है कि दो प्रोजेक्ट साइन करते हैं सुशांत सिंह राजपूत, पैसा जाता है रिया के अकाउंट में। तो क्या ऐसा कई बार किया गया, बार बार किया गया, कई किश्तों में किया गया, अलग अलग प्रोडक्शन हाउस के साथ किया गया, ये पता लगाना है Enforcement Directorate को। मैं आपको बता दूं कि क्योंकि मुंबई पुलिस ने अभी तक फोन हैंडओवर नहीं किया है सुशांत सिंह राजपूत का ईडी को, इसीलिए दिक्कतें और पेश आ रही हैं, इसीलिए जांच और लंबी खिंच रही है, पूछताछ का क्रम और लंबा चल रहा है, क्योंकि ईडी के पास सुशांत का फोन नहीं है। अगर ये फोन मिल गया होता तो ये लेन देन और कितने, कहां कहां, किसके साथ कैसे हुए थे, ये पता लग सकता था। फिलहाल एक एक कड़ी करके एक एक राज खुल रहा है, धीरे धीरे परत दर परत और भी बहुत सारी बातें सामने आएंगी, जैसे जैसे आएंगी मैं आपको बताता रहूंगा।